तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में देखेंगे square root of 576, 576 का vargmul कैसे निकालेंगे। तो यहाँ पर हम prime factorisation method से इस क्वेश्चन को करेंगे। यहाँ पर हमारा है 576, इसको देखो टू से डिवाइड करना शुरू करेंगे, टू टू जा फोर, टू एट जा सिक्सटीन, टू एट जा सिक्सटीन। अगेन टू से डिवाइड करेंगे, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, टू फोर जा एट। अगेन टू से डिवाइड करेंगे, टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू सिक्स जा ट्वेल्व। अगेन टू से करेंगे तो टू एटीन जा थर्टी सिक्स, टू नाइन जा एटीन, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री। तो यहाँ तक हम देखेंगे कि जो 576 है इसका जब square root करेंगे तो इसके जो फैक्टर आएंगे, देखो ये हमारे फैक्टर होते हैं, तो इसके जो फैक्टर हमारे पास आए हैं two into two, two into two, two into two, three into three. तो आप देखोगे कि ये डबलेट को फॉर्म कर रहे हैं, पेयर बना रहे हैं। पेयर मतलब होता है दो सेम टाइप के नंबरों का समूह। तो एक ये बन रहा है, एक ये बन रहा है, एक ये बन रहा है और एक ये बन रहा है। यहां से एक टू, यहां से एक टू, यहां से एक टू और यहां से थ्री। ध्यान रखना दोनों में से एक ही नंबर को बाहर लेना है। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। इस प्रकार से आप देखेंगे कि जो square root 576 है वो 24 होता है। कितना होता है? 24। यानी कि 576 का vargmul kitna hota hai? 24 होता है। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।